फार्मा पे डिस्कशन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। कल जो है सन फार्मा डेज लो की तरफ बंद हुआ, सबको पता है हलोल में कुछ इश्यू आया, लेकिन तीन परसेंट ऑफ रेवेन्यू का होने के बावजूद उन्होंने मैनेजमेंट ने काफ़ी क्लैरिफिकेशन दिए जो हम चलाएंगे अभी स्क्रीन के ऊपर कि हमारे speciality chemical side of the business बहुत बढ़िया कर रहा है और कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, सिर्फ तीन परसेंट है ये मैटर। काफ़ी क्लैरिफिकेशन के बावजूद स्टॉक में कुछ रिएक्शन नहीं आया खास रिकवरी का, इनफैक्ट डेज लो में बंद हुआ। कल फ्रेश शॉर्टिंग भी हुई है स्टॉक के अंदर। संतोष, आप बताएं क्या लेवल्स नजर आते हैं बीच में? एक तो जो शॉर्ट होल्ड कर रहा है वो किस लेवल पर टारगेट रखना चाहिए, दूसरा किसी को अपॉर्चुनिस्टिक बाइंग करने का मन है कि साहब मैं इस गिरावट में लूंगा तो कहाँ किस लेवल्स पे देखना चाहिए? संतोष?
ये सन फार्मा जो एक आउट परफॉर्मर रहा था फार्मा स्पेस में, लेकिन इसने एक हज़ार साठ के आसपास एक kind of double top formation बनाया और ब्रेकडाउन दिया है। तो अभी स्पेस और है नीचे आने की। नीचे में मुझे नौ सौ पचास तक का टारगेट लगता है कि नौ सौ पचास बहुत क्रिटिकल एरिया है, वहाँ पर जाकर अगर कोई शॉर्ट किया तो वो कवर कर लेना चाहिए और कोई रिस्क लेके फ्रेश बाइंग भी करना चाहता है तो कर सकता है, क्योंकि वही एक एरिया है जहाँ से ब्रेकआउट देके फ्रेश रैली दिखाया था। तो नौ सौ पचास का लेवल ध्यान रखिए, वहाँ पे फ्रेश एंट्री की जा सकती है। और मेजर जो सपोर्ट रहेगा नीचे की साइड में नौ सौ बीस का है, क्योंकि जो दो सौ दिन का मूविंग एवरेज है इसके लिए।
लेकिन ये सन फार्मा पे अब आ, ये जो हलोल इंपोर्ट हलोल एक्सपोर्ट अलर्ट है, ये कितना दिन तक रह सकता है? क्योंकि बोफा सिक्योरिटीज का भी इसमें मानना है, उन्हें लगता है कि ये बहुत टेम्प्रेरी रहेगा। तो क्या आज के लिए एक आध दिन का शायद साइडवेज मूव रहने के बाद क्या फिर से बाउंस बैक करेंगे? कल तो सारे फार्मा स्टॉक्स पे इंपैक्ट था अजय, ना सिर्फ सन फार्मा, इनफैक्ट डॉक्टर रेड्डीज भी बात करें, खैर बाजार में कल गिरावट भी थी, लेकिन फार्मा स्पेस बड़ा लगाट था कल। IT और फार्मा।
देखिए, फार्मा में अपॉर्चुनिटी बहुत आ रही है क्योंकि ये आ, मैं आपको बता दूं कि फार्मा जो है वो ओवरऑल मार्केट कैप का बहुत छोटा सा हिस्सा हो गया, बहुत लंबा समय रहा है अंडर परफॉर्मेंस का, तो अपॉर्चुनिस्टिक रिबाउंड्स फार्मा में है, इसमें कोई दो राय नहीं है। वो सिप्ला में, डीआरएल में, लुपिन में या किसी और में, या आपको इंडिविजुअल स्टॉक्स पर आइडिया लगाना पड़ेगा और इस तरह के मौके आपको एंट्री का पॉइंट देते हैं फॉर श्योर, बट किस लेवल पे आपको एंट्री करनी है ये बड़ी बात होती है।
हम्म, ये बड़ी बात है। एंट्री और एग्जिट ही तो सबसे बड़ा है मार्केट्स के प्राइस।
सारा गेम ही वही है, हमारे सारे पैनलिस्ट इस बात से।
<laughs> राइट,
देखिए फंडामेंटल, मैं हमेशा इस बात को बोलता हूँ कि फंडामेंटल आपको ये बताएंगे ये क्या खरीदना है और बेचना है, लेकिन टेक्निकल्स आपको ये बताएंगे कब और कितना खरीदना और बेचना है, किस लेवल पे आप कितना ऐड करें।
करेक्ट, खरीदना है, करेक्ट, करेक्ट।
और संतोष मुस्करा भी रहे हैं इस बात को सुन के। हाँ संतोष?
हाँ, ये सही बेस्ट लाइन है कि fundamental tells what to buy and technical tells when to buy.